Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, MCC का mop up round start हो चुका है। registration और पेमेंट की लास्ट डेट 28 नवंबर से स्टार्ट होकर के ये second नवंबर 22 तक सुबह 11 बजे तक है। इसकी चॉइस फिलिंग का टाइम second नवंबर रात 12 बजे तक है, तो आप समय से चॉइस फिल कर सकते हैं। इसमें इस वीडियो में हम mop up round की, stray vacancy round की Cutoff के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ ये भी चर्चा करेंगे कि क्या stray vacancy round के बाद भी सीटें वैकेंट रहने की पॉसिबिलिटी है या नहीं है। क्या stray vacancy round के बाद special stray vacancy round conduct हो सकता है? अगर ये कंडक्ट हो सकता है तो उसकी Cutoff कितनी रह सकती है? तो सबसे पहले बात करेंगे कि mop up round की Cutoff क्या रह सकती है। तो देखो, इस साल mop up round के लिए काफी स्टूडेंट बचे हुए हैं क्योंकि यूपी और राजस्थान इन दोनों स्टेट्स की second राउंड की Cutoff हाई जा चुकी है और बिहार की भी second राउंड की Cutoff हाई जाने की पॉसिबिलिटी है। तो इन सबको देखते हुए mop up round की Cutoff ज्यादा डाउन नहीं जा सकती है। जनरल कैटेगरी की ये Cutoff 599 जा सकती है, ओबीसी कैटेगरी की 597 और ईडब्ल्यूएस की 596 Cutoff रह सकती है mop up round की। इसमें एक दो मार्क्स अप डाउन हो सकते हैं। एससी और एसटी कैटेगरी के लिए जो second राउंड की Cutoff थी उससे 5 से 7 मार्क्स डाउन जाने की पॉसिबिलिटी है। अब बात करें हम stray vacancy round की, तो ये जनरल कैटेगरी की जनरल ओबीएस, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस तीनों कैटेगरी की Cutoff 595 जा सकती है और एससी एसटी कैटेगरी की भी Cutoff mop up round से 5 से 7 मार्क्स डाउन जाने की पॉसिबिलिटी है। अब क्या स्पेशल stray vacancy round हो सकता है stray vacancy round के बाद में? तो मैं आपको बता दूं कि stray vacancy round के बाद भी सीटें वैकेंट रहेंगी। ये क्यों रहेंगी, इसका मैं आपको एक लॉजिक समझा देता हूं। देखो, mop up round की चॉइस फिलिंग second दिसंबर 22 तक है। 7 दिसंबर को all india quota mop up का result आएगा, उसके बाद स्टेट का mop up कंडक्ट होगा। रूल यह है कि mop up की चॉइसें जो ऑल इंडिया में mop up है उसी की चॉइसों पर ही ऑल इंडिया का stray vacancy round conduct होगा। तो जिन कैंडिडेट्स ने ऑल इंडिया के mop up के बाद उनको अगर ऑल इंडिया के mop up में seat नहीं मिली है तो वो स्टेट के mop up में अगर उनको सीट्स मिल गई है तो वो स्टेट्स के mop up में seat ज्वाइन कर लेंगे और उस कैंडिडेट को ऑल इंडिया के stray vacancy round में भी seat अलॉट हो सकती है क्योंकि वो mop up round के बाद कंडक्ट होगा, उसमें कोई फ्रेश लिस्ट, फ्रेश चॉइस नहीं ली जाएंगी। तो वो seat उसकी वैकेंट रह सकती है और उन सीटों पर इस प्रकार की जो सीटें वैकेंट रहेंगी उन पे special stray vacancy round conduct हो सकता है। तो अगर उन पर अगर special stray vacancy round conduct हो सकता है तो उसकी Cutoff क्या रह सकती है? तो उसकी Cutoff जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के Cutoff 592 रह सकती है और एससी एसटी की कंडीशन में वही दो से तीन मार्क्स डाउन जा सकती है, क्योंकि एस सी एस टी की कंडीशन में stray वैकेंसी की ज़्यादा से ज़्यादा अगर डाउन जाएगी तो फाइव मार्क्स डाउन जा सकती है, इससे ज़्यादा जाने की पॉसिबिलिटी नहीं है। तो ये कट ऑफ थी और आपको चॉइस फिल करनी है। आज चॉइस फिल स्टार्ट हो जाएंगी और इसकी दो तारीख लास्ट डेट है, तो चॉइस फिलिंग आपने बड़े ध्यान से करना है, क्योंकि यही चॉइसेज stray vacancy round में कंसीडर होंगी। अगर mop up राउंड में seat नहीं मिलती है तो आपको stray वैकेंसी में seat मिल सकती है। तो चॉइस फिल करते समय आपने पीजी बेनिफिट्स, इसके बाद में आपके नियर बाई स्टेट्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, बॉन्ड, इनका ध्यान रखते हुए आप एक्यूरेट चॉइस फिल करें ताकि आपको अच्छी seat मिल सके। तो ये जानकारी थी mop up राउंड के बारे में। बाकी जैसी ही अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ नए वीडियो में। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके इस चैनल को शेयर करें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।